हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चिकित्सा के क्षेत्र में दिए जाने वाले नोबेल पुरस्कार 2020 के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, जो अग्रगामी आने वाले किसी भी exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में चिकित्सा के क्षेत्र में कितने लोगों को पुरस्कार दिया गया है और इन वैज्ञानिकों को किसकी खोज के लिए यह पुरस्कार दिया गया है और सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था, इन सब प्रश्नों को इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, आप वीडियो को बिना स्किप किए स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो आज आपका पहला प्रश्न है कि 2020 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किन वैज्ञानिकों को दिया गया है? तो इसका राइट आंसर तो इसका राइट आंसर होगा डी। 2020 में चिकित्सा के क्षेत्र में यह नोबेल पुरस्कार Michael Houghton, Harvey Alter, Charles Rice इन सभी वैज्ञानिकों को दिया गया है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त आप याद रखिएगा कि माइकल हाफ्टन ब्रिटेन के वैज्ञानिक हैं, हार्वे अल्टर अमेरिका के वैज्ञानिक हैं, चार्ल्स राइस ये अमेरिका के वैज्ञानिक हैं। दोस्तों, इन वैज्ञानिकों को हेपेटाइटिस वायरस की खोज के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है 2020 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसकी खोज के लिए दिया जाता दिया गया है? तो 2020 में चिकित्सा के क्षेत्र में यह नोबेल पुरस्कार हेपेटाइटिस सी की खोज के लिए पुरस्कार दिया गया है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। हेपेटाइटिस सी एक प्रकार का वायरस है जो हमारे शरीर के लीवर को प्रभावित करता है। तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, हेपेटाइटिस सी मनुष्य के किस अंग को प्रभावित करता है? तो हेपेटाइटिस सी मनुष्य के यकृत को प्रभावित करता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। हेपेटाइटिस सी एक प्रकार का वायरस है। यकृत को इंग्लिश में लीवर भी कहते हैं दोस्तों, इसको भी याद रखिएगा, लीवर। तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, हेपेटाइटिस सी क्या है? तो हेपेटाइटिस सी एक प्रकार का वायरस है जो मनुष्य के यकृत को प्रभावित करता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि नोबेल पुरस्कार सर्वप्रथम कब दिया गया था? तो नोबेल पुरस्कार सर्वप्रथम 1901 में दिया गया था। तो इसका राइट आंसर बी होगा। 1901 में अल्फ्रेड नोबेल की याद में यह पुरस्कार दिया जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, चिकित्सा के क्षेत्र में पहली बार नोबेल पुरस्कार किस वैज्ञानिक को दिया गया था? तो चिकित्सा के क्षेत्र में पहली बार ईमेल वन बेरिंग को यह पुरस्कार दिया गया था। तो इसका राइट आंसर ए होगा। ईमेल वन बेरिंग चिकित्सा के क्षेत्र में में पुरस्कार दिया गया था। तो दोस्तों, इसके अतिरिक्त आप याद रखिएगा, चिकित्सा के क्षेत्र में पहले भारतीय कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो उनका नाम हरगोविंद खुराना है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। अल्फ्रेड नोबेल को 1901 ईस्वी में डायनामाइट की खोज के लिए पुरस्कार दिया गया था। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन है? तो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। तो इसका राइट आंसर डी होगा। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि पुस्तक के लिए यह पुरस्कार दिया गया था। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसे आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, किस भारतीय को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो किस भारतीय को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो इसका राइट आंसर ए होगा, हरगोविंद खुराना। हरगोविंद खुराना को कृत्रिम, सॉरी, हरगोविंद खुराना को कृत्रिम जीन संश्लेषण के लिए पुरस्कार दिया गया है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार 2020 चिकित्सा का पुरस्कार कहाँ दिया गया है? तो नोबेल पुरस्कार 2020 चिकित्सा का पुरस्कार स्टॉकहोम स्वीडन में दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। आइए दोस्तों इन क्षेत्रों को भी देख लेते हैं। पहला क्षेत्र है शांति। शांति के क्षेत्र में मदर टेरेसा को उन्नीस सौ नवासी में समाज सेवा संबंधित कार्य के लिए दिया जाता है। साहित्य के क्षेत्र में रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में गीतांजलि पुस्तक के लिए पुरस्कार दिया गया था। भौतिक के क्षेत्र में सी वी रमन को 1930 में रमन प्रभाव के लिए पुरस्कार दिया गया था। जबकि रसायन विज्ञान में वेंकट रमन रामकृष्णन को पुरस्कार दिया गया था। चिकित्सा के क्षेत्र में हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए पुरस्कार दिया गया था। अर्थशास्त्र में अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए पुरस्कार दिया गया था। तो दोस्तों, पुरस्कार से चिकित्सा से संबंधित पुरस्कार यहाँ पे समाप्त होते हैं।